हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, बहुत सारे लोगों के साथ में ये शिकायत रहती है कि सर हम अपने आप को पॉजिटिव बहुत एक्सप्लेन करते हैं, बट फिर भी हमारा जो मन है उस पॉजिटिव को समझता नहीं है, हमारा जो मन है उस पॉजिटिव को मानता नहीं है। तो दोस्तों, कैसे हमारा जो मन है उस पॉजिटिव को माने, इसी के ऊपर ये पूरा का पूरा साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन मैं आप लोगों को समर्पित कर रहा हूं। इसको बहुत अच्छे से समझना, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करना। दोस्तों, ये जो हमारा मन है ये हमारा पॉजिटिव को माने, हमारे अंदर पॉजिटिव फीलिंग्स आए, इसके लिए हमें थोड़ा सा थॉट और बिलीफ सिस्टम का जो रिलेशनशिप है उसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। और ये क्या रिश्ता है, वो रिश्ता मैं आपको बता रहा हूं, बहुत अच्छे से समझना कि ये रिश्ता क्या कहलाता है। दोस्तों, ये जो थॉट होता है, जो विचार हमारे अंदर आते हैं, बहुत सारे जो विचार हैं, मल्टीपल जो थॉट्स है, वो मिलकर बिलीफ बनाते हैं। और जो बिलीफ है वो बिलीफ हमारे अंदर क्या क्रिएट करता है, इमोशन क्रिएट करता है। अब एक छोटा सा एग्जाम्पल के तौर पे हम ले लेते हैं कि जैसे मल्टीपल थॉट्स, मतलब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि जैसे मैंने हंड्रेड थॉट्स लिए कि भाई हंड्रेड थॉट्स जो है वो आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, एक बिलीफ बनाते हैं। और ये जो बिलीफ है ये हमारे भीतर क्या पैदा करता है, इमोशंस पैदा करता है। अब मान लीजिए कि हंड्रेड नेगेटिव थॉट्स लिए मैंने। अब जो हंड्रेड नेगेटिव थॉट्स है वो मान लीजिए कि एक क्या बनाता है, मेरा नेगेटिव बिलीफ बनाता है। और ये जो नेगेटिव बिलीफ है ये मेरे भीतर क्या पैदा करता है, नेगेटिव फीलिंग्स पैदा करता है, नेगेटिव इमोशंस पैदा करता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कि आपने अपने आप को बार-बार जो अपने आप को एक्सप्लेन कर रखा है कि मुझे कुछ हो जाएगा, सड़क पे हो जाएगा, घर के अंदर हो जाएगा, बच्चे को कुछ हो जाएगा, फैमिली को कुछ हो जाएगा, ऐसे जो नेगेटिव थॉट्स है, मान लीजिए कि हंड्रेड ऐसे नेगेटिव थॉट्स ने मिलकर एक बिलीफ बना दिया कि कुछ हो जाएगा। ये एक सिंगल बिलीफ बना हुआ है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ मेरे साथ में होगा। क्यों? क्योंकि ये बार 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 मेरे अंदर ये थॉट रिपीट हुआ है। तो इस रिपीटेशन से बिलीफ बना और इस बिलीफ से मेरे अंदर क्या आती है, नेगेटिव इमोशंस आती है।
और ये जो नेगेटिव इमोशंस है ये मुझे बहुत ज़्यादा खराब महसूस करवाती है, ये मुझे बहुत ज़्यादा इनसिक्योर फील करवाती है, ये मुझे बहुत ज़्यादा डराती है, मेरे भीतर बहुत ज़्यादा भय पैदा करती है। अब सराउंडिंग में कोई सा भी घटनाक्रम होता है ना, छोटा सा भी इवेंट होता है, तो वो जो इवेंट है वो इस बिलीफ को जैसे स्टिमुलेट करता है, हमारे अंदर क्या आने लग जाती है, नेगेटिव फीलिंग्स आने लग जाती है, नेगेटिव इमोशंस आने लग जाता है, हमें डर लगने लगता है, हमें घबराहट होने लगती है। हमारे आसपास किसी के साथ में कोई भी घटनाक्रम हुआ, हमें डर लगने लगता है कि हमारे साथ में कुछ गड़बड़ हो जाएगा, मेरे साथ में हो जाएगा। वो क्यों? घटना तो बहुत सिंपल सी है, उस घटना से प्रॉब्लम नहीं है, उस घटना के बारे में सुनने से भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर उस घटना के बारे में सुनने से प्रॉब्लम होता ना दोस्तों, तो वो घटना तो बहुत सारे लोगों ने सुनी है, तो क्या उन सब के साथ में वैसी ही घबराहट हो रही है? क्या उन सब के साथ में वैसी ही बेचैनी हो रही है? नहीं, उन सब के साथ में वैसी घबराहट, वैसी बेचैनी नहीं हो रही। वो घटना तो मान लीजिए कि दस है और उस दस का बाकी लोगों के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ रहा, लेकिन हमारे अंदर जो हंड्रेड का जो इमोशंस क्रिएट हो रहा है, वो हंड्रेड का इमोशंस क्यों क्रिएट हो रहा है? क्यों? क्योंकि हमारे अंदर नब्बे का बिलीफ बना हुआ है, और ये जो नब्बे का हमारे भीतर जो बिलीफ बना हुआ है और नब्बे प्लस दस वो मिलकर क्या होते हैं, हंड्रेड होते हैं। तो हमारे अंदर क्या क्रिएट हो रही है, नेगेटिव इमोशंस क्रिएट हो रही है। भाई वही सेम बात दूसरे लोग भी सुन रहे हैं, वही सेम बात हम सुन रहे हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन हमें बहुत ज्यादा डर लग रहा है, हमें बहुत ज्यादा घबराहट हो रही है। वो क्यों हो रही है? क्योंकि हमारे भीतर बिलीफ का एक सिस्टम डेवलप होया हुआ है, और ये जो बिलीफ का सिस्टम, जो नेगेटिव बिलीफ हमारे अंदर जो बना हुआ है, वो नेगेटिव बिलीफ जैसे स्टिमुलेट होता है हमारे अंदर क्या आने लग जाते हैं, नेगेटिव इमोशंस आने लग जाते हैं। ये बात बहुत अच्छे समझने की है। लेकिन अब यहां पर कई लोगों को लगता है कि सर वो घटना नहीं होती तो मुझे घबराहट नहीं होती। भाई घटना से प्रॉब्लम नहीं है, उस घटना के बारे में तो कितने लोगों ने सुना होगा, उस घटना की न्यूज कहां तक गई होगी, इंटरनेट से वायरल हुई होगी, लोगों की एक मुंह से दूसरे मुंह तक पहुंची होगी, बातों में पहुंची होगी। क्या उन सबको वही प्रॉब्लम हो रही है जो आपको प्रॉब्लम हो रही है? नहीं सर, बाकी लोग तो बड़े मजे से घूम रहे हैं, बाकी घर वाले भी बड़े मस्ती से रह रहे हैं, बाकी सब लोग उस घटना में जो खड़े थे उन लोगों को भी इतनी दिक्कत नहीं हुई जितनी मुझे उसके बारे में सुनकर हुई। तो वो घटना के कारण से प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है हमारे भीतर का बिलीफ सिस्टम। अब मान लीजिए कि कोई व्यक्ति अगर अपने अंदर ये थॉट प्रोसेस रहता है, उसका ये परसेप्शन रहता है कि नहीं उस घटना के कारण से प्रॉब्लम है तो मैं अपने आप को घटना से दूर ही कर लेता हूं। अब आप अगर घटना से दूर ही कर लेते हो, भाई प्रॉब्लम का कारण आपके भीतर है, प्रॉब्लम का कारण बाहर नहीं है। आप घटनाओं से दूर हो ही नहीं सकते, आप सूचनाओं से दूर हो ही नहीं सकते, आप चारों तरफ सूचनाओं से घिरे हुए हो। और अभी तो सूचना की ही क्रांति चल रही है, मोबाइल पे चलते फिरते कहीं पर भी आपको कोई सी भी सूचना मिल ही जाती है। कभी मैसेज आ जाता है, कभी व्हाट्सएप आ जाता है, कभी फेसबुक पे, कभी इंस्टा पे, कभी यूट्यूब पे, जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है उन सब पे क्या आती रहती है, सूचना ही तो आती रहती है। सूचनाओं से हम कैसे बच सकते हैं? लेकिन अगर मान ले मैंने ये प्रण कर लिया कि नहीं मैं सुनूंगा ही नहीं, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, मैं सुनूंगा ही नहीं, कोई न्यूज़ मुझ तक पहुंचे ही नहीं। मैंने घर वालों को भी बोल दिया है भाई कोई मुझ तक जो नेगेटिव न्यूज़ है वो नहीं पहुंचाएगा। ये सॉल्यूशन नहीं है दोस्तों, ये एस्केपिज्म है, ये भागना है। और भागने से सिर्फ हमारे भीतर डर बढ़ता है, भागने से हमारे भीतर जो बिलीफ बना हुआ है वो और मजबूत होता है कि भाई तू उस सिचुएशंस के बारे में सुना नहीं है, इस कारण से तू बचा हुआ है, सुन लेता तो तेरे साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ हो ही जाता है। ये थॉट कंटिन्यूसली प्रैक्टिस हो रहा है, ये थॉट कंटिन्यूसली हमारे अंदर क्या हो रहा है, मजबूत हो रहा है। तो हमें बेसिकली यहां पर ये बात बहुत अच्छे से समझ लेने की है कि प्रॉब्लम नेगेटिव सुनने से नहीं है। कई लोग बोलते हैं कि सर वो आ, कई लोग कहते रहते हैं कि आप नेगेटिव लोगों से दूर रहो या जो नेगेटिव बातें कर रहे हैं उनसे दूर रहो। तो भाई एक जो डॉक्टर, एक साइकेट्रिस्ट है, वो तो पूरे दिन सुबह से लेकर शाम तक क्या सुनता रहता है, वो सब लोगों के जो एंजाइटी, डिप्रेशन, उनके जो नेगेटिव थॉट्स हैं उन्हीं के बारे में ही तो सुनता रहता है। फिर तो उसको बहुत ज़्यादा एंजाइटी या उसको बहुत ज़्यादा डिप्रेशन या उसको बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो जाना चाहिए, जबकि ऐसा नहीं होता। प्रॉब्लम सुनने से नहीं है, समझने की बात है। हमारे भीतर जो बिलीफ की चेन बनी हुई है, हमारे भीतर ये जो बिलीफ का किला बना हुआ है, जो उस नेगेटिव से क्या हो रहा है, ट्रिगर हो रहा है। हमारे भीतर जो नेगेटिव बिलीफ की जो करंट बनी हुई है, जैसे ही स्विच ऑन होता है वो करंट चलना शुरू होती है, हमारे भीतर नेगेटिव बिलीफ स्टिमुलेट होता है और उसके कारण हमारे अंदर नेगेटिव इमोशंस आने लग जाते हैं। तो समझने वाली बात यह है कि प्रॉब्लम बाहर नहीं है, प्रॉब्लम भीतर है। प्रॉब्लम हमारा बिलीफ है, प्रॉब्लम हमारा परसेप्शन है, प्रॉब्लम हमारा कॉग्निशन है, प्रॉब्लम हमारा नेगेटिव पैटर्न है जो स्टिमुलेट होता है और हमारे अंदर क्या आने लग जाते हैं, नेगेटिव इमोशंस आने लग जाते हैं। तो ये बात हमें बहुत अच्छे से क्लियर करना पड़ेगा दोस्तों। अगर आप एंजाइटी, आप पैनिक, आप ओवर थिंकिंग, आप नेगेटिव थिंकिंग, आप ओसीडी, इन सब की यात्राओं से अगर आप बाहर निकलना चाहते हो ना, अगर आप इन सब को जीतना चाहते हो, आप डिप्रेशन को हराना चाहते हो, तो आपको ये बात बहुत अच्छे से समझनी पड़ेगी कि प्रॉब्लम जो है वो एक्सटर्नल नहीं है। प्रॉब्लम्स जो बाहर के इवेंट्स नहीं है, प्रॉब्लम जो बाहर के इवेंट्स के बारे में सुनना नहीं है, प्रॉब्लम हमारा जो बिलीफ बना हुआ है उन चीजों के लिए, वो बिलीफ प्रॉब्लमेटिक है। बीज जो है समस्या का वो मेरे भीतर है, जड़ जो है वो मेरे भीतर है, मेरा जो परसेप्शन है, मेरा जो कॉग्निशन है, मेरा जो सोचने का तरीका है, वो समस्या है मेरी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम का। तो मुझे अगर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से फ्री होना है, मुझे अगर एंजाइटी से फ्री होना है, मुझे ओवर थिंकिंग से फ्री होना है, मुझे नेगेटिव थिंकिंग से फ्री होना है, मुझे डिप्रेशन से फ्री होना है, मुझे ओसीडी से फ्री होना है, मुझे मेरे मन को शांत करना है, मुझे अपने आप को पॉजिटिविटी से भरना है, तो ये मेरे भीतर मेरा बिलीफ सिस्टम, मेरा कॉग्निशन, मेरा परसेप्शन वो प्रॉब्लमेटिक है, उसके ऊपर मुझे काम करने की जरूरत है, उसके ऊपर मुझे वर्क करने की जरूरत है। तभी आपका मानसिक परेशानी का जो ठीक करने का जो पहला कदम है वो कदम आपका सही तरीके से रखा जाएगा। इसको बहुत अच्छे से समझ लेना है। तो यहां पर यह चीज बहुत अच्छे से क्लियर है कि हमारा जो बिलीफ बना हुआ है ना, इस कारण से एक सिंगल थॉट आता है, ये बिलीफ स्टिमुलेट होता है और उसके कारण क्या हो जाता है, हमारे अंदर नेगेटिव इमोशंस आने लग जाते हैं। अब यहां तक तो कहानी ठीक है, अब बात आती है कि सर आप कह रहे हो कि भाई नेगेटिव एक थॉट है वो इस बिलीफ को ट्रिगर कर देता है, तो हमारे अंदर क्या आ जाते हैं, नेगेटिव इमोशंस। तो एक पॉजिटिव अगर हम सुनते हैं तो उसके कारण हमारे अंदर पॉजिटिव इमोशंस भी आने चाहिए। वो आएंगे, वो कब आएंगे? वो तब आएंगे जब आपका जो बिलीफ है ना वो पॉजिटिव बनेगा। अच्छा, बिलीफ पॉजिटिव कब बनेगा? भाई कोई नेगेटिव बिलीफ भी कब बनता है? जब नेगेटिव थॉट्स की बार बार रिपीटेशंस होती है। बहुत सारी जो नेगेटिव थॉट्स है जिनकी सिचुएशनल कंडीशनिंग होके क्या बनता है, बिलीफ बनता है, नेगेटिव बिलीफ बनता है। तो बहुत सारी जो पॉजिटिव थॉट्स है, बहुत सारा जो मल्टीपल पॉजिटिव है जो आप बार बार अपने आप को किसी ना किसी सिचुएशंस के अंदर एक्सप्लेन करते हो, जब आप CBT का प्रैक्टिस करते हो, हर बार क्या देते हो आप अपने आप को एक मोर रियलिस्टिक मोर एडेप्टिव जो डिस्प्यूट देते हो, जो एक करेक्शन देते हो, एक जो नया कॉग्निशन देते हो, यही जो मल्टीपल थॉट्स मिलकर क्या बनाते हैं, एक पॉजिटिव बिलीफ बनाते हैं। लेकिन जब तक आपके अंदर पॉजिटिव बिलीफ नहीं बनेगा, क्योंकि पॉजिटिव बिलीफ, एक बिलीफ को बनाने के लिए मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे कि 100 थॉट्स की जरूरत है। आपने मान लीजिए कि अपने आप को 5 बार पॉजिटिव एक्सप्लेनेशन दी, 5 बार आपने CBT का प्रैक्टिस किया, 5 बार आपने अपने आप को राइट कॉग्निशन दिया, तो 5 बार में ये बिलीफ बनता है क्या? 5 बार में बिलीफ नहीं बनता। 5 बार में बिलीफ नहीं बनता तो आप कुछ भी पॉजिटिव अपने आप को दोगे तो वो पॉजिटिव बिलीफ स्टिमुलेट नहीं होगा। अभी कौन से वाला स्टिमुलेट होगा? आपके भीतर कौन सा पड़ा है? नेगेटिव बिलीफ पड़ा है, तो वो नेगेटिव क्या होगा? एक सिंगल थॉट से वो क्या हो जाता है, स्टिमुलेट हो जाता है, लेकिन पॉजिटिव स्टिमुलेट नहीं होता। लेकिन अगर आप कंटिन्यूसली अपने आप को थॉट दिए जा रहे हो, कंटिन्यूसली आप अपने आप को पॉजिटिव दिए जा रहे हो, कंटिन्यूसली आप जो पॉजिटिव बिलीफ का जो घड़ा है उसके अंदर बूंद डाले जा रहे हो थॉट्स की, और आप अगर वो बूंद डालते डालते अगर 100 थॉट्स को क्रॉस कर जाते हैं जिसमें एक पॉजिटिव बिलीफ बनता है एग्जाम्पल के तौर पे, तो बूंद बूंद से जिस प्रकार से घड़ा भरता है उसी तरीके से ये जो विचारों की जो बूंद आप डाल रहे हो पॉजिटिव की, ये क्या बना देती है, एक पॉजिटिव बिलीफ बना देती है। और जैसे ही पॉजिटिव बिलीफ बन जाता है ना दोस्तों, अब वो बात आती है कि जैसे एक सिंगल नेगेटिव थॉट से नेगेटिव इमोशंस क्रिएट हो जाते हैं क्योंकि नेगेटिव बिलीफ आपका स्टिमुलेट होता है, उसी तरीके से जब आपके भीतर एक पॉजिटिव बिलीफ सिस्टम बन जाएगा तो एक सिंगल जो पॉजिटिव थॉट है, सिंपल सा जो पॉजिटिव एक्सप्लेनेशन है, वो भी आपके भीतर क्या करेगा, उस 90 वाला जो पॉजिटिव बिलीफ सिस्टम है उसको स्टिमुलेट करेगा और आपके भीतर क्या आएंगे, पॉजिटिव इमोशंस आएंगे। आपको ऑटोमेटिक वहां पर क्या फील होगा, पॉजिटिव फील होगा। तो यहां पर ये जो बिलीफ बना हुआ है कि कुछ हो जाएगा, मैंने हर बार इसको डिस्प्यूट किया कि भाई कैसे हो जाएगा, मेरी टेस्ट मेरी जांचें सारी नॉर्मल है और जांचें टेस्ट सारी नॉर्मल तो मुझे कुछ भी नहीं होना, ये जो ख्याल आ रहा है ये तो पैटर्न बना हुआ है उसके कारण से ख्याल आ रहा है, ये काल्पनिक ख्याल है, ये एक इमेजिनेशन है, ये कल्पना कुछ भी नहीं है। मैंने एक बार एक्सप्लेन किया, एक ऐड हो गया, अभी कितना बाकी, 99। दूसरी बार फिर आया, मैंने फिर से एक्सप्लेनेशन दी, तीसरी बार आया मैंने फिर से डिस्प्यूट किया, चौथी बार आया फिर से डिस्प्यूट किया। मैंने ऐसे डिस्प्यूट करते करते मैंने सौ बार इसको एक्सप्लेन किया, जैसे ही मैंने सौ बार एक्सप्लेन कर दिया, मेरे अंदर क्या बन गया, एक बिलीफ बन गया। कौन सा बिलीफ बन गया? पॉजिटिव बिलीफ कि भाई साहब मेरे टेस्ट, मेरी जांचें सारी नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है। ये जो ख्याल आ रहा है ये सिंपल एंजाइटी की वजह से पैटर्न बना हुआ है, इसके कारण से आ रहा है, ये सिर्फ कल्पना है। विचारों से कुछ भी नहीं होता इस दुनिया के अंदर, ख्यालों से कुछ भी नहीं होता, पत्ता भी नहीं हिलता। मैं अगर सोचूं कि मेरा हाथ हिल जाए, मेरा हाथ भी नहीं हिलता। मैं सोचूं ये मार्कर है, ये अपने आप उठ जाए क्योंकि विचार कर रहा हूं, नहीं उठने वाला। मैं सोचूं ये हिल जाए, नहीं हिलने वाला। विचारों से कुछ नहीं होता दोस्तों। विचारों से होता तो, तो फिर जो जितने लोग ख्याली पुलाव बनाते रहते हैं, एक जगह बैठते रहते हैं कि भाई मेरा सिलेक्शन हो जाए, तो उनका सिलेक्शन हो जाना चाहिए था, सबका हो जाना चाहिए था, क्योंकि सब अपने दिमाग में यही विचार रखते हैं। नीट के अंदर सब सिलेक्ट हो जाते हैं, सब आईएएस ऑफिसर बन जाते, सब टाटा अंबानी बन जाते, क्योंकि सब बनना चाहते हैं, तो फिर तो सब बन जाते हैं ना, क्योंकि विचार तो उन सबके अंदर सारे ही आते हैं। विचारों से कुछ भी नहीं होता। यहां पर यह बात बहुत अच्छे समझ लेने की है कि यह सिर्फ और सिर्फ मेरी क्या है, कल्पना है। मुझे ये बार-बार अपने आप को एक्सप्लेन करने की जरूरत है। और उससे होगा क्या? उससे होगा कि आप बार-बार जब आप मल्टीपल पॉजिटिव थॉट्स अपने आप को देते हो, बार-बार आप राइट डिस्प्यूट करते हो, तो आपके भीतर एक पॉजिटिव बिलीफ बनता है। और जब पॉजिटिव बिलीफ बन जाएगा ना भाई, आप एक बार एक्सप्लेन करते हो, उससे आपके जो बिलीफ का जो गड़ा है उसके अंदर एक बूंद आ गई है। आपने दोबारा एक्सप्लेन किया, दूसरी बूंद भी आ गई है, तीसरी बार एक्सप्लेन किया, तीसरी बूंद भी आ गई, लेकिन उसका जो इफेक्ट है वो इफेक्ट आपको धीरे धीरे नजर आएगा। आप पेड़ को रोजाना पानी देते हो, अच्छा जिस दिन पानी देते हो उस तुरंत वो आपके सामने बढ़ जाता है क्या? नहीं। आप उसको पानी दे रहे होते हो, आप देखते हो दो तीन महीने में उसकी हाइट है वो तो आपसे ऊपर चला गया, अभी आपसे छोटा था आपसे बड़ा हो गया। कैसे? क्योंकि हर दिन बदलाव आ रहा है, लेकिन वो जो बदलाव है वो आपकी आंखों को नजर नहीं आता। लेकिन जब आप लगातार उसको पानी देते रहते हो तो कुछ समय बाद में वो बदलाव नजर आने लग जाता है। वही सेम चीज यहां पर भी है, बिलीफ के साथ में भी है। अगर आप हर दिन जो पॉजिटिव डिस्प्यूट, जो CBT के प्रैक्टिस का अगर आप पानी दे रहे हो, तो धीरे धीरे ये आपके जो बिलीफ का पौधा है, पॉजिटिव बिलीफ का जो पौधा है, दो चार महीने के अंदर आपको लगता है कि यार भाई मैं तो पॉजिटिव होने लग गया, अब तो मुझे सोचना भी नहीं पड़ता, ऑटोमेटिक मेरा दिमाग पॉजिटिव सजेस्ट करने लग गया। हर सिचुएशन के अंदर मेरे दिमाग के अंदर क्या आता है, पॉजिटिव ही आता है। और चूंकि आप पॉजिटिव का प्रैक्टिस कर रहे हो, नेगेटिव का प्रैक्टिस नहीं हो रहा, तो ये जो नेगेटिव बिलीफ है ये धीरे धीरे ऑटोमेटिक क्या होने लगता है, डिग्रेड होने लगता है, ये हमारे दिमाग से हटने लगता है और हमारे दिमाग के अंदर क्या बनने लगता है, सिर्फ पॉजिटिव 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 क्रिएट होने लगता है। फिर कोई सा भी इवेंट होता है ना, दिमाग किस डायरेक्शन में सोचता है, ऑटोमेटिक सजेशन आता है, पॉजिटिव फीलिंग्स क्या आती है, पॉजिटिव फीलिंग्स आती है। तो दोस्तों आप अगर CBT का प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप अपने आप को पॉजिटिव एक्सप्लेनेशंस दे रहे हैं, आप जितनी भी डिस्प्यूट की प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप कंटिन्यूटी के साथ में प्रैक्टिस करते जाइए।
धीरे धीरे आपके भीतर जो ये पॉजिटिव बिलीफ सिस्टम का जो पेड़ लगेगा, उसके ऊपर आपको जो मस्ती, आनंद, जो एंजाइटी से लिबरेशन के जो फ्रूट है ना, वो मिलेंगे। उसकी सुगंध, जो फूलों की सुगंध है वो भी मिलेगी, आनंद भी मिलेगा, मजा भी मिलेगा, मस्ती मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। बस आप सतत रूप से, कंटिन्यू रूप से आप इसका अभ्यास करिए, पॉजिटिव इमोशंस क्रिएट होंगे, पॉजिटिव बिलीफ सिस्टम क्रिएट होंगे, वो इसी तरीके से क्रिएट होंगे प्रैक्टिस से। इसके अलावा और कोई तरीका इसका नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम लोगों ने जो एंजाइटी है, पैनिक है, जो ओवर थिंकिंग है, जो नेगेटिव थिंकिंग है, जो ओसीडी है, इसको हम पूरी तरह से जड़ से कैसे खत्म कर सकते हैं, इसके ऊपर एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा CBT का वर्कशॉप लॉन्च किया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने भीतर इंस्टॉल करके अपनी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से खत्म करने में बहुत अच्छे से मदद ले सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।